हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी ठीक होंगे। आज मैं आपको sequence and series में हमारा जो Formula है sum of first n natural numbers. देखिए फर्स्ट जो हमारा है sum of first n natural number one plus two plus three up to plus n equal आपने लिखा था formula n into n plus one by two. देखिए ये Formula आपने किया हुआ है और आपने इसको याद भी कर लिया था। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि ये जो Formula है वो आपका कैसे ड्राइव हुआ है। तो इसके लिए हम ब्लॉक्स की हेल्प से हम सीखेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम ये देखते हैं कि हमारे पास क्या-क्या इसमें रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, किन-किन चीज़ों की आपको रिक्वायरमेंट होगी। देखिए ऑब्जेक्टिव क्या है, मैं आपको बताने वाली हूँ कि Formula आपका कैसे ड्राइव हुआ है ये n into n plus one by two. आपको कभी भी देखिए जब आप ये वीडियो देखेंगे तो उसके बाद आपको कभी भी फॉर्मूले के याद रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको ये याद रहेगा कि Formula कैसे बना है और कैसे आया है। इसकी में आपको जो मटेरियल चाहिए, यहाँ पर मैंने 21 ग्रीन कलर के लिए हैं ब्लॉक क्यूब्स और 21 ब्लू कलर के क्यूब्स लिए मैंने। आप जो भी कलर आपको पसंद हो आप वो दो कलर के क्यूब यहाँ पर ले सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे हमारे पास ये सॉल्व होने वाला है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर 21, 21 दो कलर के क्यूब लिए हैं, ब्लू एंड ग्रीन। तो मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसको कैसे ऐड करना है। हम एक कलर के यहाँ पर ले लेते हैं क्यूब्स। देखिए आप जब यहाँ पर क्यूब ले रहे हैं तो स्टार्टिंग में आपने 1 क्यूब लिया है यहाँ पर, 1 में फिर आप ऐड करेंगे नीचे 2, फिर इसी तरह आप Sequence में लगाते जाएंगे। 1 के बाद आपका 2 है, ऐड करते हैं, फिर आप 3 ऐड करते हैं तो आप 3 का ब्लॉक बनाएंगे यहाँ पर। देन 3 प्लस 4 होता है तो आप 4 बनाएंगे, फिर प्लस आप 5 लिखते हैं तो आप 5 यहाँ पर क्यूब्स लगाएंगे। देखिए हमने इन ब्लॉक्स को जैसे आपकी Series आपने ऐड की थी, सबसे स्टार्टिंग में आपने 1, फिर plus two plus three plus four plus five plus six, इस तरीके से आपने अपने ब्लॉक्स को अरेंज कर लिया है। इसके बाद सेम वे में आप दूसरे कलर को भी अरेंज कर लेंगे। देखिए इसी तरह आपने सेकंड कलर से भी बना लिए हैं 6 5 4 3 2 1। अब हम इनको दोनों को जोड़ देते हैं। तो देखिए आपको कैसे जोड़ना है ये।
जब आपने दोनों को ऐड किया तो आप देख सकते हैं आपके पास एक रेक्टेंगुलर सीट यहाँ पर बन गई है, जिसमें आपके पास नीचे आपके पास अगर आप देखेंगे तो नीचे ब्लॉक्स आपके यूज़ हो रहे हैं यहाँ पर सेवन ब्लॉक्स, और अगर हम साइड में देखें तो आपके ब्लॉक्स यहाँ यूज़ हैं सिक्स। तो एक ये जो रेक्टेंगुलर सीट आपकी बनी है तो आप इसका एरिया निकालेंगे। तो एरिया हम जानते हैं लेंथ इंटू ब्रेथ होता है, तो आपका आप लिखेंगे सेवन इंटू सिक्स। तो देखिए ये मैथमेटिकली यहाँ पर आपको बता देते हैं, आपने यहाँ पर लिए थे ट्वेंटी वन ब्लॉक्स, तो आप जब ऐड करते हैं one plus two plus three plus four plus five plus six, तो ये आपके बनते हैं ट्वेंटी वन। हमने डबल लिया है इसलिए मैंने टू से मल्टीप्लाई किया है, तो देखिए कितने आ जाते हैं आपके पास फोर्टी टू। एरिया ऑफ, क्योंकि जब आपने इनको ऐड किया तो आपने देखा कि आपके पास ये रेक्टेंगुलर शेप में बन गया है। तो यहाँ पर मैंने आपको रेक्टेंगल में बताया है, इसका जो एरिया हमारे पास आता है वो है सिक्स इंटू सेवन। क्लियर? ये भी आपका फोर्टी टू होता है, forty two equal to forty two. आप टू से डिवाइड करेंगे तो आप लिख सकते हैं one by two, six into seven को आप लिख सकते हैं सिक्स प्लस वन। देखिए हम सिक्स प्लस वन ही क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि हमने यहाँ तक जो हमारे Natural Number हैं वो सिक्स तक ऐड किए हैं। ध्यान रखिएगा जो लास्ट में आप नंबर ऐड कर रहे हैं उसी की फॉर्म में आप लिखें। आप चाहें तो यहाँ पर आगे इसको और भी कर सकते हैं। अगर आप सेवन यहाँ पर लिखते हैं, ऐड करते हैं, तो ये आपको ट्वेंटी एट मिलेंगे। तो आपको ट्वेंटी एट जो है डबल क्यूब्स लेने होंगे और फिर आप उससे Formula जनरेट कर सकते हैं, या आप इससे कम भी कर सकते हैं। अगर आप फाइव तक ही लेते हैं तो फाइव तक लेने पर आपके पास ये नंबर बनते हैं फिफ्टीन, तो आपको फिफ्टीन का डबल टाइम लेना होगा। इस तरीके से जब आप देखेंगे, मैंने यहाँ पर आपके सिक्स नंबर को लेके मैं आपको बता रही हूँ, तो देखिए ये बन जाता है one by two six into six plus one. हमने सिक्स टर्म तक लिया था। अब मैं इसको अगर जर्नलाइज करूँ तो देखिए हम लास्ट में अगर हम एन टर्म्स तक लिखें तो देखिए जब हमने यहाँ सिक्स लिखा था लेफ्ट हैंड साइड में, तो राइट हैंड साइड में six into six plus one by two आया था। तो जब एन लिख रहे हैं हम तो हम इसको लिखेंगे n into n plus one by two. जहाँ भी आपका देखिए सिक्स था तो वहाँ हमने एन लिख दिया है। इस तरीके से हम जनरल हमारा जो Formula है वो बना सकते हैं। ये आपने आज सीखा एक रेक्टेंगल की हेल्प से। रेक्टेंगल की हेल्प से हमने sum of first n natural numbers यहाँ पर Formula ड्राइव किया है। बहुत ही अच्छा लगा होगा आपको ये एक्टिविटी करना। इसी तरह की और एक्टिविटी मैं आपको करवाऊंगी, तो आप अपने चैनल PiHuts के साथ बने रहें। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट activity के साथ। Till then take care, bye bye.